हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप सबकी तैयारी अच्छी चल रही है। और ये सेकंड वीडियो है interview सीरीज़ में, और जिन लोगों का रैंक बहुत बढ़िया है, लेस देन 500 है, उनके लिए तो बेनिफिशियल है ही। प्लस जो लोग इस साल बहुत शिद्दत से दे रहे हैं और नेक्स्ट ईयर उनका रैंक डेफिनेटली आएगा, तो वो भी थ्रू आउट द ईयर कुछ कुछ वीडियोस देखता रहेगा, तो धीरे धीरे उसके बिहेवियर में वो चीज़ें इंप्लीमेंट होती रहेगी। तो आज का जो interview का स्पेसिफिक जो हमारा टॉपिक है वो रहेगा कि आपको एंटर करना है और उसके बाद अपने आप को जो Introduction पार्ट में बताना है, उसमें आपको क्या-क्या चीज़ें बतानी है, क्या-क्या चीज़ें रखनी है, आपसे काउंटर क्वेश्चन कहाँ से आ सकते हैं, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करेंगे। पहले जब आप एंटर करते हैं, जनरली स्टूडेंट्स ये गलती कर देते हैं, जैसे गेट ओपन करते हैं तो गेट हल्का सा खोल के झाँक के फिर परमिशन लेते हैं। तो आपको ताका झाँकी बिल्कुल नहीं करनी है, आपको सिंपल अपना पोस्चर स्ट्रेट रखना है, वॉक करना है। वॉक करके गेट जैसे आप खोलेंगे तो आपको बेंड बिल्कुल नहीं होना है, स्ट्रेट ही रहना है और सिंपल परमिशन मांगनी है, may I come in sir, simple तरीके से मांगनी है। अंदर जाने के बाद आपके पास प्रोबेबली आपकी चेयर थोड़ा सा डिस्टेंस पे होगी, और जनरली PSUs के interview में टेबल थोड़ी छोटी होती है या राउंड टेबल आपको मिलेगी, तो उस टाइप की टेबल में आप थोड़ा सा पास ही उनके रहेंगे। ठीक है, तो उस केस में आपको पैनल में अगर कोई लेडी है, चाहे वो सेंटर में बैठी है या साइड में बैठी है, आप पहले लेडी को विश करेंगे। ठीक है, ये एक गुड गेस्चर है कि आप लेडीज़ को रिस्पेक्ट करते हैं। सेकंड, आप जो भी सेंटर में चेयर पर्सन है उसको विश करके और फिर अपना interview स्टार्ट करेंगे। हालांकि तब तक वो आपको बैठने के लिए बोल देंगे, इन केस आपको बैठने के लिए नहीं बोलते तो आप खुद से नहीं बैठेंगे। ठीक है, जैसे वो आपको बैठने के लिए बोलते हैं आप चेयर पे आराम से शांति से बैठेंगे, आपके जो हाथ है वो थाइस पे यहाँ पे रहे। ठीक है, या फिर आपका जो चेयर का अगर स्टैंड जो हैंड रेस्ट है वो ठीक लेवल पे तो आप उस पर भी रख सकते हैं, बट वो एक जनरली गुड गेस्चर नहीं माना जाता है। आप पैर पे रखेंगे हाथ, आपका नॉर्मल पैर सिटिंग पोजीशन में इस तरह से रहेगा, कमर थोड़ी सीधी रखेंगे। उसके बाद अब Introduction की हम अगर बात करें तो Introduction में आपको बेसिक Introduction देना है, आपको अपना डिटेल देनी है, उसको क्वेश्चन पूछने के एक, एक पूरा स्पैम देना क्वेश्चन पूछने का। से फॉर एग्जांपल अगर आपका होम टाउन से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछता है, आपकी हॉबी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछता है, या फिर आपका एजुकेशन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछता है, या आपकी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग है, या आपकी प्रीवियस जॉब है, इन सबसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछता है, ये सारी चीज़ें आपसे तभी पूछ पाएगा जब आप उनको एक तरीके में बताएंगे। अब तरीका क्या रहेगा बताने का, वो सीक्वेंस मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आप स्टार्ट करेंगे अपने टेंथ के मार्क्स से। ठीक है, बिल्कुल बेसिक रखेंगे, जैसे sir my name is this, I am from this city and my tenth class is from this school, और आपका ये मार्क्स रहा था। बारहवीं क्लास में आपका इतना मार्क्स रहा था, ये स्कूल था, उसके बाद आपने ग्रेजुएशन में ये सब्जेक्ट लिया, ये स्ट्रीम लिया और उसमें आपका इतने मार्क्स रहे थे। ठीक है, प्रोजेक्ट वर्क के बाद अगर आपका कोई फील्ड वर्क है तो आप वो बताएंगे, या फिर आपका कोई जॉब है वो बताएंगे। इन शॉर्ट आपको फील्ड रिलेटेड चीज़ एक एटलीस्ट बतानी है, चाहे वो आप अपना कॉलेज का प्रोजेक्ट बता दें, चाहे आप अपना इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग बता दें, चाहे आपका जो जॉब रही है लास्ट में वो बता दें। हाँ, जिन लोगों ने जॉब करी है लास्ट में वो तो डेफिनेटली जॉब ही बताएंगे।
फील्ड वर्क से रिलेटेड आपसे कुछ क्वेश्चन वो पूछ सकते हैं। अब इन सारी बेसिक बेसिक चीज़ों से रिलेटेड क्या क्या आपको बताना है और क्या क्या क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। इनिशियली आप अपना नाम बताएंगे, अपने फादर का नाम बताएंगे और अपने शहर का नाम बताएंगे, ठीक है। गांव का बता सकते हैं बट अपना डिस्ट्रिक्ट, शहर, ये भी आप कोई ना कोई नाम एसोसिएट कर दें। फॉर एग्जांपल मैं जब अपने आप को इंट्रोड्यूस करवाता था तो मैं इस टाइप से बोलता था, sir my name is Naveen Yadav, my father name is Babulal Yadav and I am from Pataudi Haryana. अब मेरा डिस्ट्रिक्ट है गुड़गांव पड़ता है, बट मैं ये बताता था मैं पटौदी से हूँ, पटौदी मेरा सिटी है, तहसील पड़ता है। पटौदी इंटेंशनली मैं इसलिए बताता था क्योंकि पटौदी से रिलेटेड सबका इंटरेस्ट आता है कि पटौदी किस चीज़ के लिए फेमस है, फिर वो सैफ अली खान है, मंसूर अली खान है, थोड़ा सा हिस्ट्री है, थोड़ा सा ये सारी चीज़ें आ जाती हैं, तो इंटरेस्ट आता है सबका। जो इंटरव्यूअर है उसको मज़ा आना चाहिए पूछने में। अगर मैं उसको उनको डायरेक्टली बोलूँगा कि I am from Gurgaon, तो गुड़गांव में ऐसी फील देता है एकदम जो IT sector का हब है वो है। तो वो बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे, बहुत सारा करंट अफेयर उस पर रिलेटेड हो सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो मेजर सिटी से रिलेटेड कि मुझे नहीं पता हो सकता कभी भी, और उसमें इंटरव्यूअर के पास क्वेश्चंस बहुत सारे होंगे, मेरे पास जवाब एक का भी नहीं होगा। तो सिटी अपनी नियरेस्ट आपकी जो है, मान लो आपका गांव थोड़ा फेमस है तो आप वो बताएं, आपका सिटी फेमस है वो बताएं, आपकी तहसील फेमस है तो वो बताएं, आपका डिस्ट्रिक्ट फेमस है तो आप अपना डिस्ट्रिक्ट बताएं, ठीक है। तो इस टाइप से आपको चीज़ चूज़ करनी है, ठीक। नेक्स्ट जब आप अपनी टेंथ क्लास का बताएंगे, टेंथ में बहुत ही बेसिक चीज़ें रखनी है, आपको टेंथ का ईयर बता देना है और अपना परसेंटेज बता देना है। अगर आपका स्कूल का नाम कुछ फेमस है तो आप वो बताएंगे, और आ, अगर आपका स्कूल का नाम बहुत फेमस नहीं है तो आप उसको स्किप करेंगे, थोड़ा क्वेश्चन उसको मिलना चाहिए। सेम ट्वेल्थ क्लास के लिए आप करेंगे, आप ईयर बताएंगे, स्कूल का नाम बताएंगे अगर फेमस है तो, और अपनी परसेंटेज बताएंगे, ठीक है। हाँ, ईयर अगर आपका बहुत पुराना चल रहा है, आपने गैप लिया है ट्वेल्थ के बाद, तो आप अवॉइड करो कि आप दसवीं और बारहवीं का ईयर बताएं ही ना, ठीक है। ग्रेजुएशन में आएंगे, ग्रेजुएशन में आपको सब्जेक्ट्स नहीं बताने होते, सिर्फ अपना स्ट्रीम बताएंगे। ग्रेजुएशन में आपका कॉलेज का नाम बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, आप अपना कॉलेज का नाम बताएंगे। और उसके बाद आप, अगर आपका interview कंटिन्यू चल रहा है, वो आपको स्टॉप नहीं कर रहे हैं, बाय the time वो आपको स्टॉप डेफिनेटली कर लेंगे, नहीं कर रहे हैं तो आप अपना कॉलेज की डिटेल बताने के बाद साथ साथ आप अपनी हॉबीज़ बता देंगे, ठीक है। हॉबीज़ और आपका जो प्रैक्टिकल वर्क जो है, आपका फील्ड ट्रेनिंग का जो वर्क है, उसमें से कोई भी आप पहले बता सकते हैं जिसमें आप चाहते हैं कि मेरा interview आगे बढ़े, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर आपकी जॉब कहीं हुई है तो आप डेफिनेटली हॉबीज़ बाद में रखेंगे, पहले अपनी जॉब के बारे में बताएंगे, मैंने सो एंड सो डेट से और इस महीने से इस ईयर तक मैंने इस कंपनी में जॉब किया है और ये मेरी जॉब प्रोफाइल हुआ करती थी। इन केस आपने जॉब नहीं करी है तो आप अपनी हॉबीज़ बताएंगे। हॉबीज़ में आपको कॉन्फिडेंस नहीं है तो आप अपना जो प्रोजेक्ट वर्क है वो बताएंगे। प्रोजेक्ट वर्क हो चाहे आपका इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग हो, आप सिर्फ इंट्रोड्यूस करेंगे। सिर्फ फॉर एग्जांपल सर मेरा इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इस कंपनी से हुआ है, मैंने इतने महीने के लिए किया है, बस इतना कह के छोड़ देंगे। उसके बाद उनको क्वेश्चन करने दो कि एक एक उनके क्यूरोसिटी आनी चाहिए कि क्या किया तुमने उसमें। तो क्वेश्चंस का आदान प्रदान होगा, आंसर आप देंगे तो इंटरेक्शन बढ़ेगा। तो जितना आपसे पूछा जाए आप सिर्फ उतना जवाब देंगे ताकि उससे रिलेटेड वो क्वेश्चंस बनाएं। और इस टाइप से जब आप उनके क्वेश्चन आते रहेंगे, आंसर जाते रहेंगे, तो interview आपका एकदम स्मूथ चलेगा। आउट ऑफ टेन अगर आपने तीन चार क्वेश्चन नहीं भी बताए तो कोई दिक्कत नहीं है। जो क्वेश्चन नहीं आए एक बार सोचो कि आया है नहीं आया, या कोई टेक्निकल क्वेश्चन है तो आप उनसे बोल सकते हैं सर मैं मैं अभी याद नहीं कर पा रहा हूँ, मैंने पढ़ा हुआ था पहले। तो इस टाइप के आप दो तीन सेंटेंस याद करके रख लेंगे कि आ, सर मैं भूल गया हूँ, मैं घर जाके देख लूँगा, सर मैंने पढ़ा था याद नहीं आ रहा है। तो चार पांच सेंटेंस आप फ्रेज़ करके रखें कि चार पांच क्वेश्चन भी अगर आपको नहीं आ पाए हैं तो आप उनको हैंडल कर लो। और ऐसा नहीं कि चार पांच सेंटेंस ऐसे रटे हुए हैं तो तुरंत से जैसे क्वेश्चन पूछा नहीं आता तो फटाक से फेंक के मार दे, सर नहीं आता घर जाके देखूंगा, ऐसा नहीं। थोड़ा सा दो चार सेकंड लो, सोचो उसको, फिर फिर जवाब दे सकते हो। एटलीस्ट ये रहेगा इंसान मेंटली थोड़ा एफर्ट दे रहा है और कर रहा है। हाँ, फील्ड ट्रेनिंग जो आपकी है या फिर आपका प्रोजेक्ट वर्क जो है या फिर आपका जो जॉब है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस इस टाइप में रहेंगे कि वो जज करेंगे कि आपकी ट्रेनेबिलिटी कैसी है। इंसान को अगर ऑर्गेनाइजेशन में लिया जाएगा तो ये कितना इफेक्टिवली वर्क आउटपुट देगा, कितना इफेक्टिव ये एक एसेट बन पाएगा ऑर्गेनाइजेशन के लिए। तो आपकी क्या वहाँ से लर्निंग है, आपकी क्या वहाँ की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, कितना इंपॉर्टेंट आपका काम वहाँ था, कितना चीज़ें आपने ग्रैप्स करी है जो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी से बाहर थी वो आपने कितना ग्रैप्स करी है, ये सारी चीज़ों से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा कोई डाउट क्वेरी है तो कमेंट में डालिए, हम नेक्स्ट वीडियो में लेंगे। All the best.